अगर तुम्हारे दिन धुन्धले और खत्म ना होने वाले लगते हैं, तो हिम्मत रखो। सोचो तुम एक आराम दायक कमरे में डौ। महाजन के साथ बैठे हो, जो एक दोस्ताना मनोचिकित्सक हैं। वो नर्मी से पूछते हैं, तुम इन दिनों कैसा महसूस कर रहे हो। तुम कहते हो, बताना मुश्किल है, बस खाली पंसा लगता है। महाजन समझदारी से सिर हिलाते हैं। ये भावनाय कब शुरू हुई? वो पूछते हैं। तुम सोचकर कहते हो, कुछ महीने पहले, वो आगे पूछते हैं, नींद, भूक या एनरजी लेवल में कुछ बदलाव आया है। तुम सिर हिलाते हुए बताते हो कि नींद अच्छी नहीं आती और मन पसंद कामों में भी दिल नहीं लगता। महाजन ध्यान से सुनते हैं, क्या तुम्हें कभी मरने की इच्छा या आत्महत्या के विचार आए हैं? वो पूछते हैं, तुम धीरे से कहते हो, हाँ, कभी-कभी. महाजन सहानुभूती से सिर हिलाते हैं और कहते हैं, ये महत्वपूर्ण है कि हम इस पर ध्यान दें, क्या तुम्हें पहले भी कभी डिप्रेशन या अतियुद्साह के लक्षन हुए हैं? वो पूछते हैं, तुम सोचकर कहते हो, हाँ, कुछ साल पहले भी ऐसा हुआ था। महाजन ध्यान से नोट्स लेते हैं. हम तुम्हारे परिवार की हिस्ट्री के बारे में भी बात करेंगे, वो कहते हैं. तुम बताते हो कि तुम्हारे एक करीबी रिष्टेदार को भी ऐसी ही तकलीफ थी. इन सवालों के जरीए, महाजन तुम्हारी कहानी के टुकडे जोड ताकि डिप्रेशन को समझ कर उसकी डाइगनोसिस कर सकें। याद रखना, मदद मांगना बेहतर महसूस करने की तरफ एक कदम है। इस सफर में तुम अकेले नहीं हो।